नमस्कार दोस्तों आज मैं हूँ उत्तर प्रदेश के बलिया में और बलिया के रोडवेज स्टेशन पे हूँ और हमें अपने सुत्रों से पता लगा है दोस्तों कि यह जो दो-तिन दिन पहले का जो माहौल खराब हुआ था केंद्र सरकार की नीतियों के विरोध में अगनी सिर्वाली नीति के विरोध में दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं तो हमारे बिहार के साथ साथ जो है वो बलिया के माहौल पर भी बहुत गहरा असर पढ़ा है दोस्तों रेल परिचालन लगबख पूरी तरीके से ठब हो चुका है लोग सरकारी ब्यवस्था में सिर्फ और सिर्फ बसों पर निर्भर रहे गए हैं आज हम हैं बलिया के बस स्टैंड पर और हम यहां से जानकारी लेने का प्रियास करते हैं कि किस तरीके की बस की सेवाएं जो है वो राजी परिवान निदम चला रहा है और किस तरीके से लोग आ रहा है और इस पूरे माहौल की शंदक है बलिया के और आप से हम पूछना चाहेंगे कि सर यह जो बवाल हुआ तब से यात्रीयों पर कितना प्रभाव पड़ा है बहुत जादे प्रभाव पड़ा है यात्री तो बिल्कुल न आ मातर के निकल लिए रहा है बिल्कुल भैर से नहीं निकल रहे है नहीं घर एक इक कर क गाडी बेजर रही है तर गाडी सी आरूम ज़े देखिए दोस्तों चेत्री प्रवंदक साब बता रहा है कि सात लाक रूपे पर्डे का नुक्सान है और इस मामले में हम बहुत जल्दी जो है वो परिवहन मंत्री जो तरप्रदेश शासन के हैं रिया संकर संगी हम उनसे भी बात करने का प्रयास करेंगे लखनव जा करके हम हम यह बताना चाहते हैं दोस्तों आपको की बहुत सारे लोग इंतिजार कर रहे हैं अपने लिए साधनों का इसका भी हमको पता चल रहे हैं साधन साधन चल रहे हैं सर पूरे सब्सक्राइब कर दोटो एक गाड़ी दिल्ली गई है जी बाकी लोकल महारी पर देखिए वहा हम उच्छा रहे हैं था रहे हैं सब्सक्राइब कर दोटे हैं तो आपको अपने बाध़ करना है तो महारी जाने के लिए दो से त्री घंटें तियार करना पड़ रहा है देखे दूस्तों कुछ कुछ लोगों की ना समझी की वज़ा से कुछ लोगों की गल्टी की वज़ा से पूरे देश को भुगतना पड़ता है और उसमें हमारा जिला भी अचूता नहीं रहा बीयार के सासाथ तमारे बालिया पर भी इसका बहुत गहरा प्रभावब पड़ा है और लोग जो है वह ब बनारास जाएंगे बस तो बनारास की बस आपको कब मिलेगी धाई वजय मिलेगी मतलब देड़ घंटे आपको इंतिजार करना है तो यह तो बहुत कस्थ हो रहा होगा आप लोगों को और यहां से जो आपको वहां से नागपुर का कनेक्शन कैसे मिलेगा आठ बजे की ट्रे से फिर दूसरा साधन करके आपको नागपुर जाना भाट देखें दोस्तो कितनी दूर के यात्री यह महिलाएं हैं इन महिलाओं को नाघपुर जाना है महारास में जो इतार्ची के बाद पढ़ता है और यह लोग जो है इतनी लंबी यात्रा पर निकले हुए हैं लेकिन कि बहुत अच्छी तरीके से जो है एक और बास आगई दोस्तों देखें बहुत कम लोग हैं लेकिन लोगों में डर है इस वह से जल्दी बैठ करके किसी भी तरीके से निखल रहे हैं महाल बलिया को बहुत चांथ है अपनी तरीके कोई जिक्कत नाहीं है गारे लोग दूसरे का सायोग कर रहा है लेकिन फिर भी बसों में सवारी नहीं है दोस्तों सवारी की शंक्या दिखा दीजिए घरा यह बहुत दोस्तों चार से पांच-दस लोग जहां बैठे गुए हैं यह लोग मौउ जाएंगे सर लोग मौउ आजमगड की बीच में दोस्तों सीट पर जगा नहीं मिलती है मजबूरी में लोगों कभी-कभी खड़ा होना पड़ता लेकिन आज की सिर्थी देखें दोस्तों बिल्कुल भी सवारी नहीं बिल्कुल भी सवारी नहीं है कुछ लोग की वज़ा से थोड़े से पच्छर बाजी की वज़े से पूरा का पूरा माहौल खराब हो रहा है सरकार को क्रोल रुपे के राजस्टों का नुक्सान हो रहा है और आज है हम बलिया में मैं वर्यूंश्र वास्ता और आप देख रहा है मेरा यूट्यूब चैनल यू